नमस्कार दोस्तों, CRICKET MAZE के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइस IPL 2022 से रिलेटेड आज सुबह सुबह बहुत ही बड़ी अपडेट्स निकल कर आई है, जिनके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो गाइस सबसे पहला अपडेट जो है वो Shane Warne से रिलेटेड है। दरअसल गाइस दो दिन पहले Shane Warne का हार्ट अटैक से देहांत हो गया था। तभी राजस्थान रॉयल्स के ओनर्स ने बड़ा खुलासा किया है कि IPL 2008 में जब Shane Warne की कप्तानी में राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल का खिताब जीता था, तब Shane Warne ने अपनी सैलरी को डोनेट कर दिया था। और क्योंकि उसी साल होटल ताज में हमला हुआ था, इसलिए Shane Warne ने अपना पूरा सैलरी उस घटना में डोनेट कर दिया था और उन्होंने ये बात किसी से भी कहने से मना कर दिया था। तो गाइस आज का जो दूसरा अपडेट है वो चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से निकल कर आ रहा है। तो गाइस IPL 2022 के पहले मैच जो कि Chennai Super Kings versus KKR के बीच होने वाला है, उसमें दीपक चहर के साथ Rituraj Gaikwad भी बाहर होंगे, जिससे कि चेन्नई सुपर किंग्स को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। तीसरा अपडेट जो है वो गाइस RCB की तरफ से निकल कर आ रहा है। तो IPL 2022 में RCB के शुरू के दो से तीन मैचेस के लिए ग्लेन मैक्सवेल उपलब्ध नहीं होंगे, जिसकी वजह से RCB के टीम को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। चौथा अपडेट जो है वो गाइस Gujarat Titans की तरफ से निकल कर आ रहा है। तो गाइस आप सभी ये जानते हैं कि जेसन रॉय IPL 2022 से बाहर हो चुके हैं और उनकी जगह IPL 2022 में मैथ्यू वेड ओपनिंग करने वाले थे, लेकिन अब वो IPL 2022 के शुरू में दो से तीन मैचेस में अवेलेबल नहीं होंगे। आज का जो पांचवा और आखिरी अपडेट है वो गाइस मुंबई इंडियंस की तरफ से निकल कर आ रहे हैं। तो गाइस आप सभी ये जानते हैं कि जोफ्रा आर्चर IPL 2022 में आधा से ज़्यादा मैचेस में उपलब्ध नहीं होने वाले थे, लेकिन अब ये कंफर्म हो गया है कि जोफ्रा आर्चर IPL 2022 में एक भी मैच के लिए अवेलेबल नहीं होंगे और वो डायरेक्टली 2023 में ही टीम से जुड़ेंगे।